आज हम लोगों ने factorization को डिस्कस करना है। Factorization के लिए मैं आपको वैसे तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को ये मेथड आता होगा क्योंकि आप लोग एट्थ क्लास से भी जो है ये factorization को स्टडी करते आ रहे हैं, लेकिन यहाँ मैंने इजी मेथड में इसको समझाने की कोशिश किया ताकि जिन लोगों को factorization नहीं आती उन्हें भी समझ में आ जाए कि factorization किस तरह से की जाती है। Factorization के लिए सबसे पहले आपने क्वेश्चन को देखना है और क्वेश्चन के अंदर यहाँ पे जो साइन मौजूद हैं उनको देखना है, ठीक है। यहाँ पे अगर आपके पास ये साइन जो है ये डिफ़ाइन करेगा कि आपने फैक्टर्स को ऐड करना है या सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। अगर यहाँ प्लस का साइन होगा तो आपने फैक्टर्स को ऐड करना है और अगर यहाँ माइनस का साइन होगा तो आपने फैक्टर्स को सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। अगर प्लस का साइन होगा तो फैक्टर्स ऐड होंगे, माइनस का साइन होगा तो फैक्टर्स सब्ट्रैक्ट होंगे, ठीक है। अब अगर यहाँ प्लस का साइन है लेकिन इधर आपके पास माइनस का साइन है तो फैक्टर्स को तो आपने ऐड करना है, तो आपने दोनों फैक्टर्स के साथ माइनस का साइन लगाना है, ठीक है। अगर इधर प्लस है और इधर माइनस है तो दोनों फैक्टर्स के साथ माइनस का साइन आएगा, लेकिन अगर इधर आपके पास प्लस है और इधर भी प्लस है तो दोनों फैक्टर्स को आपने ऐड करना है, दोनों के साथ प्लस का साइन आएगा, ठीक है। अगर इधर प्लस है इधर माइनस है तो दोनों के साथ माइनस का साइन आएगा। अच्छा, अब अगर इधर आपके पास माइनस का साइन है, ठीक है, उसके लिए मैं नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व किया उसमें बताऊंगी। इधर जस्ट आप ये देख लें, प्लस का साइन है, हमने फैक्टर्स को ऐड करना है, इधर भी प्लस है तो दोनों फैक्टर्स के साथ प्लस का साइन आएगा। अगर क्वेश्चन में इधर माइनस होता तो दोनों फैक्टर्स के साथ फिर माइनस का साइन आता। फिर फैक्टर्स आपने किस तरह बनाने हैं कि जो ये कांस्टेंट टर्म होगी इसको आपने मल्टीप्लाई करना है एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट के साथ, ठीक है। कांस्टेंट टर्म को और एक्स स्क्वायर के साथ वाली टर्म को आपने मल्टीप्लाई करना है, जो आंसर आएगा उसके आपने फैक्टर्स बनाने हैं, ठीक है। जिस तरह यहाँ पे तो आंसर थ्री आ रहा है और थ्री के जस्ट टू ही फैक्टर्स होते हैं, वन एंड थ्री। आपने उसके फैक्टर्स बनाने हैं और फैक्टर्स इस तरह के बनाने हैं कि ऐड करने पे आपके पास ये दरमियान वाली चीज़ है, ये दरमियान वाला नंबर है, ठीक है। तो थ्री और वन उसको हम ऐड करते हैं तो आपके पास फोर आता है, तो आपके पास एक फैक्टर बनेगा थ्री एक्स और एक फैक्टर बनेगा एक्स, ठीक है। फिर नेक्स्ट आपने क्या करना है, फर्स्ट टू टर्म्स में से और नेक्स्ट टू टर्म्स में से कॉमन लेना है। अब यहाँ से आप देख रहे हैं थ्री एक्स कॉमन आ रहा है, आप थ्री एक्स कॉमन ले लें। जब आप थ्री एक्स कॉमन लेंगे तो यहाँ से थ्री कॉमन आ गया, एक एक्स कॉमन आ गया, एक एक्स बच जाएगा, ठीक है। और यहाँ से आपने थ्री एक्स कंप्लीट कॉमन ले लिया है तो कुछ भी नहीं बचेगा। जब आप कंप्लीट कॉमन ले लेंगे तो आपके पास वन रिमाइंडर बचेगा, तो आपके पास क्या आ गया, एक्स प्लस वन।
नेक्स्ट टर्म में आप देखें कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा। जब हमारे पास कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा होगा तो हम वन को कॉमन ले लेंगे, ठीक है, क्योंकि दोनों में वन तो आपके पास आ रहा है, ठीक है। हमने वन को कॉमन लिया तो आपके पास क्या बचा, एक्स प्लस वन। अब इन दोनों वैल्यूज़ में एक्स प्लस वन आपके पास कॉमन आ रहा है, आप एक्स प्लस वन को कॉमन ले लें। अब यहाँ से फिर आपके पास थ्री एक्स बचेगा और यहाँ से आपके पास प्लस वन। अब ये दो वैल्यूज़ हैं, इन्हें आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं और आंसर आपके पास ज़ीरो आ रहा है, ठीक है। तो ऐसा मल्टीप्लिकेशन में हमारे पास ज़ीरो कब आता है, सिर्फ तब आता है जब दोनों में से कोई एक वैल्यू आपके पास ज़ीरो हो, ठीक है। जिस तरह से अगर हम कहते हैं कि two multiply x is equal to zero, इसका क्या मतलब होगा, टू तो ज़ीरो हो नहीं सकता, इसका मतलब ये एक्स जो वैल्यू है, जो दूसरी वैल्यू है, ये ज़ीरो होगी, यानी इन दोनों में से एटलीस्ट एक वैल्यू आपके पास ज़ीरो होगी, दोनों भी ज़ीरो हो सकती हैं, इसलिए यहाँ पे हम और लिखते हैं, ठीक है, कि या तो हमारे पास, अब हमें नहीं पता कौन सी ज़ीरो है, तो या तो हमारे पास ये वाली वैल्यू ज़ीरो होगी या ये वाली वैल्यू ज़ीरो होगी, इसलिए हमने यहाँ और लिखा है। अब यहाँ से आपने x की वैल्यू निकाल लेनी है, दोनों सिंपल लीनियर इक्वेशंस हैं, उनसे आपने x की वैल्यू निकाल लेनी है। या आपके पास यहाँ से वैल्यू आ गई माइनस वन और यहाँ से माइनस वन और फिर बोथ साइड पर आपने थ्री के साथ डिवाइड किया तो minus one by three. Question number two same इसी तरह का क्वेश्चन है। ट्वेल्व के फैक्टर्स बनाने हैं जिन्हें ऐड करें तो सेवन आए। अब ट्वेल्व के फैक्टर्स आपके पास कौन कौन से बनते हैं, एक आपके पास बनता है सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, लेकिन इनको आप ऐड करते हैं तो आपके पास एट आता है, सेवन नहीं आता, इसका मतलब ये फैक्टर नहीं बनेगा। फिर ट्वेल्व के फैक्टर आपके बनते हैं फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है। अब फोर और थ्री को आप ऐड करते हैं तो सेवन आता है, तो इसका मतलब इसके फैक्टर्स क्या बनेंगे, four x and three x, और दोनों के साथ प्लस का साइन आएगा क्योंकि यहाँ प्लस का साइन है। इसी तरह से question number three, question number three में अब आप यहाँ पे देखें माइनस का साइन है। अब जब यहाँ माइनस का साइन होगा तो हमने फैक्टर्स को सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। अब सब्ट्रैक्ट कर, करने के बाद हमने यहाँ पे देखना है कौन सा साइन है। अगर माइनस का साइन है तो फिर जो बड़ा वाला फैक्टर होगा उसके साथ माइनस का साइन लगाएंगे, जो छोटा फैक्टर होगा उसके साथ प्लस का साइन लगाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि बड़ी वैल्यू में से जिस तरह से माइनस थ्री है, माइनस थ्री में से अगर हम टू को निकालते हैं तो हमारे पास बड़ी वैल्यू में से जब छोटी वैल्यू को निकालते हैं तो आंसर हमारे पास नेगेटिव आता है, इसलिए आपने बड़ी वैल्यू के साथ नेगेटिव साइन लगाना है, ठीक है। और अगर आपके पास यहाँ प्लस का साइन है तो आपने बड़ी वैल्यू के साथ प्लस का साइन लगाना है, ठीक है, और छोटी वैल्यू के साथ माइनस का। अगर इधर प्लस है तो बड़ी वैल्यू के साथ प्लस और छोटी वैल्यू के साथ माइनस। अगर यहाँ प्लस है, अगर माइनस है तो बड़ी वैल्यू के साथ माइनस, छोटी वैल्यू के साथ प्लस।
अब यहाँ पे आपने फाइव को नाइन के साथ मल्टीप्लाई किया तो आपके पास आंसर आया फोर्टी फाइव। अब फोर्टी फाइव के फैक्टर्स आपने बनाए, ठीक है, एक फैक्टर बनता है थ्री मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन और एक बनता है nine multiply by five. Nine और फाइव को माइनस करने से आपके पास ट्वेल्व नहीं आता, इसका मतलब हम इस फैक्टर को कंसीडर नहीं करेंगे, ठीक है, ये वाला फैक्टर आपके पास नहीं बनेगा। कौन सा फैक्टर बनेगा? थ्री मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन। तो आपने थ्री मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन वाले फैक्टर को बनाया, ठीक है, और बड़ी वैल्यू के साथ माइनस का साइन, छोटी वैल्यू के साथ प्लस का साइन। फिर आपने इनमें से थ्री एक्स कॉमन ले लिया, ठीक है, यहाँ से जब आपने थ्री कॉमन लिया तो थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है, आपके पास थ्री बचा और एक्स बचा, और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन होता है, थ्री आपने कॉमन ले लिया, फाइव यहाँ बच गया, एक्स भी आपने कॉमन ले लिया है, तो आपके पास थ्री एक्स माइनस फाइव बचा। यहाँ पे कुछ कॉमन नहीं आ रहा, तो जैसे मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि जब कुछ कॉमन नहीं आएगा आपने प्लस वन को कॉमन लेना है, प्लस वन जब आप कॉमन ले लेंगे आपके पास, अब इन दोनों टर्म्स में three x minus five common आ रहा है, क्या बचेगा? थ्री एक्स प्लस वन। दोनों फैक्टर्स को अलग अलग ज़ीरो के इक्वल रख के आपने एक्स की वैल्यूज़ फाइंड कर लेनी है। क्वेश्चन नंबर फोर सेम इसी तरह से होना है, टू को इक्वालिटी की दूसरी साइड पे ले जाके उसको आपने सॉल्व करना है। बाकी के क्वेश्चंस जो हैं वो आप नेक्स्ट वीडियोस में देखें।